हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इनऑर्गेनिक chemistry की क्लास में। बच्चों chemical bonding पढ़ रहे थे, बीएससी पीआरटी खत्म कर लिया था और बॉन्ड पैरामीटर्स को भी समझ लिया था। आज का हमारा टॉपिक रहेगा बच्चों dipole moment. और आज dipole moment में मैं आपको थ्योरी में ज़्यादा डिटेल में नहीं ले जाऊंगा, कुछ ऐसी ऐसी ट्रिक्स दूंगा कि dipole moment एक झटके में क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन कुछ सेकंड्स लगेंगे बस क्वेश्चन को करने में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं dipole moment. तो dipole moment बच्चों होता क्या है? Dipole moment ये physics वाला dipole moment नहीं है, हाँ उसी के जैसा ही है, पर हाँ ये physics वाला नहीं है। physics वाला अलग चीज़ है, है ना, ये वाला अलग चीज़ है। ये अपना सिर्फ chemistry के लिए एप्लीकेबल रहेगा, ठीक है। तो इसमें चीज़ें ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं जाती है उसकी तरह। Dipole moment बच्चों इसको म्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसको म्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसकी एस आई यूनिट होती है डिबाई, ठीक है। और बच्चों जो dipole moment है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी इसका मतलब क्या हुआ आप लोगों को पता ही है। अगर वेक्टर क्वांटिटी इसका मतलब इसके पास डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी है। डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों है, तो इसका मैग्नीट्यूड कैसे कैलकुलेट करते हैं? इसका मैग्नीट्यूड ऐसे कैलकुलेट किया जाता है, mu is equals to Q into D. What is Q? Q is charge fraction and D is distance. Distance between what? Distance between charges. For example, जैसे कि एक मॉलिक्यूल है एच एफ। अब बच्चों एच एफ मॉलिक्यूल में क्या है, फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इस इलेक्ट्रॉन पेयर को कौन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा? फ्लोरीन कर लेगा। तो इधर डेल नेगेटिव, इधर डेल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के फ्लो को रिप्रेजेंट करेगा अपना dipole moment, ठीक है। वैसे मेन एप्लीकेशन क्या होती है इसकी वो मैं बताऊंगा, पर यहां पर देखो इस पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ है और इस पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ है, तो ये कंप्लीट चार्ज नहीं है क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कंप्लीटली ट्रांसफर नहीं हुई थी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सिर्फ पार्शली शिफ्ट हुई है फ्लोरीन की तरफ, इसलिए पार्शल चार्ज आया है। तो ये दो जो चार्जेस है ना बच्चों, ये है चार्ज फ्रैक्शन और ये है क्यू, और इन चार्जेस के बीच का जो डिस्टेंस है वो है डी। तो यहाँ पर एच और एफ के बीच का डिस्टेंस बच्चों क्या है? यही तो इसकी बॉन्ड लेंथ है, है ना। तो हम यहाँ पर इसको बच्चों बॉन्ड लेंथ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक मॉलिक्यूल में dipole moment को रिप्रेजेंट करने का क्या तरीका है कि उसके एटम्स में जो चार्जेस डेवलप हुए हैं उनका प्रोडक्ट उसका चार्ज फ्रैक्शन इनटू इनका जो डिस्टेंस है, चार्जेस के बीच का जो डिस्टेंस है उनका प्रोडक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों इसकी एस आई यूनिट डिबाई होती है और इसकी और भी यूनिट्स होती है, जैसे कि इसकी एक यूनिट होती है बच्चों ई एस यू सेंटीमीटर, ठीक है, और एक होती है कूलम मीटर। तो ई एस यू सेंटीमीटर में बच्चों एक जो डिबाई होता है इसको डी से रिप्रेजेंट करता है, ये होता है ten to the power minus eighteen E S U centimetre. और कूलम मीटर में अगर आप निकालो तो एक डिबाई होता है बच्चों three point three three into ten to the power minus thirty coulomb metre, ठीक है। ये यूनिट्स वगैरह और ये सब ठीक है, सेकेंडरी चीज़ है, आपको याद रखनी चाहिए, बहुत अच्छी बात है। पर dipole moment में जो क्वेश्चन बनते हैं बच्चों अपने chemistry में, वो इन चीज़ों से नहीं बनते हैं, हमसे इसकी एप्लीकेशन पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एप्लीकेशन पर बेस्ड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो सीधे आते हैं अपन इसकी एप्लीकेशन पे। और एप्लीकेशन में बच्चों सबसे पहली इसकी एप्लीकेशन है, सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन यही है जो कि है पोलैरिटी। बच्चों किसी भी मॉलिक्यूल की पोलैरिटी को रिप्रेजेंट करने के काम आता है dipole moment. अब आप कहोगे कि सर पोलैरिटी तो अपन ने electronegativity की एप्लीकेशंस में भी पढ़ी थी, वहां भी निकाल लिया करते थे। पर बच्चों electronegativity से आप पोलैरिटी सिर्फ डायटोमिक मॉलिक्यूल की निकाल सकते हो, एक पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की पोलैरिटी कभी भी electronegativity से नहीं बता सकते। तो ये dipole moment काम आएगा पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की पोलैरिटी को निकालने में। अब पोलैरिटी को कैसे निकाला जाता है मैं आपको मोनोएटॉमिक सॉरी डायटोमिक और पॉलीएटॉमिक दोनों में बता देता हूं। For diatomic molecules, diatomic molecules में हम क्या करते थे बच्चों, electronegativity डिफरेंस ले लेते थे। electronegativity डिफरेंस अगर जीरो आ गया तो मॉलिक्यूल को हम बोल देते थे कि ये नॉन पोलर है, और अगर electronegativity डिफरेंस नॉन जीरो आया तो उसको बोल देते कि हम ये पोलर है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एच एफ अभी अभी लिया हमने, और एच टू ले लो या एफ टू ले लो। एच एफ में बच्चों इसकी electronegativity टू पॉइंट वन है और इसकी फोर पॉइंट ज़ीरो है, तो electronegativity डिफरेंस वन पॉइंट नाइन मिल रहा है, मतलब जीरो तो नहीं मिल रहा, नॉन जीरो है। That means H F कैसा है, ये पोलर है। पोलर है इसका मतलब इस मॉलिक्यूल में नेगेटिव पॉजिटिव पोल डेवलप होंगे, जैसे कि यहां पर हमने बता रखा है, ये नेगेटिव पोल, ये पॉजिटिव पोल, ये मॉलिक्यूल कैसा है, पोलर मॉलिक्यूल है। ऐसे एच टू की बात करें तो एच टू में दोनों एटम हाइड्रोजन है, दोनों की electronegativity सेम है। फ्लोरीन एफ टू मॉलिक्यूल में दोनों फ्लोरीन ही है, दोनों की electronegativity सेम है, तो इस केस में electronegativity डिफरेंस क्या आ जाएगा बच्चों, zero. Electronegativity difference zero, that means molecule will be non polar.
Molecule will be non polar. तो अगर डायटोमिक मॉलिक्यूल आ जाए तब तो ई एन डिफरेंस से ही अपना काम हो जाएगा, लेकिन अगर पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल आ गया जैसे कि एन एच थ्री दे दिया जाता, तो अब उसमें electronegativity डिफरेंस के अकॉर्डिंग तो पोलर होना चाहिए, बट जरूरी नहीं है कि वो पोलर ही हो, है ना। कई पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जैसे C H four molecule, E N difference के अकॉर्डिंग तो पोलर होना चाहिए, लेकिन निकलता नॉन पोलर है। तो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए बच्चों dipole moment का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? Dipole moment का। फॉर पॉलीएटॉमिक, इसको मैं हटा देता हूं बच्चों, इसको लिख लिया होगा आप लोगों ने, इसको लिख लो, अगर नहीं लिखा है तो मैं इसको हटा देता हूं। पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए बच्चों dipole moment निकाला जाता है, रिजल्टेंट dipole moment. कैसे निकाला जाता है अभी हम देखेंगे। रिजल्टेंट dipole moment अगर जीरो है तो मॉलिक्यूल रहेगा बच्चों नॉन पोलर, और अगर resultant dipole moment non zero है तो मॉलिक्यूल रहेगा पोलर। ठीक है, देखने में बहुत आसान लग रहा है, उतना आसान है नहीं ये। कैसे निकाला जाता है रिजल्टेंट dipole moment, उसकी बात करते हैं। चलिए इसको नोट कीजिए, तब तक मैं बाकी का रब करता हूं। देखिए बच्चों, dipole moment निकालना मतलब पोलैरिटी निकालनी किसी भी मॉलिक्यूल की, तो रिजल्टेंट dipole moment निकालना है अपने को। उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। वो स्टेप्स क्या होते हैं देखो। सबसे पहला hybridisation कैलकुलेट करो, then उसके बाद hybridisation कैलकुलेट कर लिया, उसके बाद draw correct geometry of molecule, molecule की करेक्ट ज्योमेट्री बनाओ। उसके बाद draw all the dipole moment, सारे dipole moment बनाओ। अब बच्चों dipole moment जो है वो बॉन्ड पेयर का भी होता है और dipole moment जो है वो लोन पेयर का भी होता है, dipole moment लोन पेयर का भी होता है। और उसके बाद रिजल्टेंट निकाल लो।
ये थर्ड वाले स्टेप में देखो मैंने लिखा है बॉन्ड पेयर का dipole moment और लोन पेयर का dipole moment. हमने बोला था dipole moment जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो उसका मैग्नीट्यूड कैसे कैलकुलेट करते हैं? उसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करते हैं क्यू इंटू डी से। अब उसके पास डायरेक्शन भी है, तो वो डायरेक्शन हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे बच्चों? डायरेक्शन हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कि हमने एच एफ मॉलिक्यूल बनाया था, इसमें dipole moment का जो डायरेक्शन है वो हमेशा होता है बच्चों less electronegative to more electronegative, और इसको एक एरो से रिप्रेजेंट किया जाता है जिसके पीछे ऐसे कट लगा हुआ होता है, ठीक है। इसको लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ बनाया जाता है। इस एरो का डायरेक्शन किस तरफ होता है? Less electronegative to more electronegative, मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के फ्लो की डायरेक्शन को बताता है। या इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो, देखो ये एक प्लस का साइन नजर आ रहा है, ये एक प्लस का साइन है और आगे माइनस का साइन रहता है, तो ये पॉजिटिव से बच्चों नेगेटिव की तरफ होता है। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑब्वियस ही बात है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो होती है और ये उसी के फ्लो के डायरेक्शन को बताता है, ठीक है। तो ये इसका डायरेक्शन रहेगा। तो बॉन्ड पेयर का डायरेक्शन तो अपन ऐसे बना देंगे, जो बॉन्ड पेयर का dipole moment है इसको बॉन्ड मोमेंट भी बोलते हैं बच्चों, बॉन्ड मोमेंट, इसको तो हम ऐसे बना देंगे, ठीक है। और जो लोन पेयर का dipole moment होता है उसका लिए क्या करेंगे अपन, उसके लिए अपन जैसे ये लोन पेयर है तो इसको हमेशा बच्चों सेंट्रल एटम से अवे बनाया जाता है। लोन पेयर की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हमेशा सेंट्रल एटम से अवे होती है, इसलिए डायरेक्शन भी इसका away from the central atom बनाया जाता है, ठीक है। ये लोन पेयर के लिए है। तो देखो अब एक एग्जांपल ले लेते हैं आसान सा, जैसे कि बी सी एल टू है। बी सी एल टू के लिए हमारे हमें बताना है बच्चों पोलर है या नॉन पोलर है, ठीक है। कैसे बताएंगे? सबसे पहले तो hybridisation निकालो। hybridisation तो अब आप एक झटके में निकाल ही लोगे। क्या होता है इसका hybridisation? एस पी होता है। एस पी hybridisation में ज्योमेट्री क्या है? लीनियर है। सेकंड स्टेप है ड्रॉ करेक्ट ज्योमेट्री। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है बच्चों। अगर आपने करेक्ट ज्योमेट्री नहीं बनाई, अगर आपने करेक्ट ज्योमेट्री नहीं बनाई तो आंसर गलत निकल के आ जाएगा, जब तक आपको मेरी ट्रिक नहीं पता होगी तब तक, ठीक है। तो अभी पहले हम थ्योरी की प्रैक्टिस करेंगे। हम पहले बच्चों लीगल तरीके से चलते हैं, उसके बाद हम इलीगल वेपन्स निकालते हैं अपने। तो पहले हम थ्योरी सीखेंगे, जो पूरा प्रोसीजर है वो सीखेंगे ताकि कंसेप्ट क्लियर हो। उसके बाद हम short trick पर आएंगे ताकि फास्ट क्वेश्चन सॉल्व हो सके। वो short trick बच्चों तभी काम आ सकती है जब आपको कंसेप्ट अच्छे से पता हो। तो हम इसीलिए पहले अभी कंसेप्ट सीख रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, hybridisation कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद हम इसकी करेक्ट ज्योमेट्री बनाते हैं। तो बी सी एल टू की ज्योमेट्री तो आपको पता ही है बच्चों, ऐसे लीनियर ज्योमेट्री का होता है ये, बॉन्ड एंगल एक सौ अस्सी डिग्री होता है। अब देखो इसमें एक बॉन्ड इधर है, एक बॉन्ड इधर है और कोई लोन पेयर नहीं है, ठीक है। तो इस बॉन्ड के लिए dipole moment बनाओ, draw all the dipole moment. इसमें सिर्फ बॉन्ड मोमेंट्स बनाने हैं, लोन पेयर मोमेंट्स बनाने की जरूरत नहीं है। तो इस बॉन्ड का dipole moment किस तरफ बनेगा? तो देखो बेरिलियम और क्लोरीन ने मिलकर ये बॉन्ड बनाया है। अब इन दोनों में से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? ऑब्वियस सी बात है क्लोरीन है। इसकी electronegativity थ्री पॉइंट जीरो होती है और इसकी वन पॉइंट जीरो होती है, सॉरी वन पॉइंट फाइव होती है।
ठीक है, तो इस तरफ लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ऐसे इधर लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। दो वेक्टर मिले बच्चों आपको, और दो वेक्टर मिले हैं और दोनों इक्वल वेक्टर है क्योंकि दोनों बॉन्ड एक जैसे ही हैं, तो दोनों के जो मैग्नीट्यूड होंगे वो भी इक्वल होंगे। ठीक है, बस डायरेक्शन इनकी ऑपोजिट है, और क्योंकि एंगल एक सौ अस्सी डिग्री का है तो दो इक्वल वेक्टर आपको बच्चों एक सौ अस्सी डिग्री पर मिले हैं, तो आपको पता ही है रिजल्टेंट कैसे निकाला जाता है। जब दो इक्वल वेक्टर एक सौ अस्सी डिग्री पर आ जाएं तो इनका रिजल्टेंट आता है जीरो। अब म्यू रिजल्टेंट निकाला हमने तो ये जीरो आ गया, और दो वेक्टर्स के बीच में रिजल्टेंट निकालने का क्या फॉर्मूला होता है बच्चों, अगर दो म्यू वन और म्यू टू दो वेक्टर हैं तो mu one square plus mu two square plus two mu one mu two cos theta, ये फॉर्मूला होता है अंडर रूट में। ये अंडर रूट ऐसा कैसे बना, इसको थोड़ा इज्जत से बनाया जाए ऐसे। तो यहां पर ये फॉर्मूला होता है बच्चों, और ये फॉर्मूला अपने कभी काम नहीं आएगा क्योंकि हम chemistry पढ़ रहे हैं बच्चों, physics या मैथमेटिक्स थोड़ी ना पढ़ रहे हैं जो इतने बड़ा बड़ा फॉर्मूला लगा के आंसर निकालेंगे। ये फॉर्मूला अपने काम नहीं आएगा बच्चों। ये जो यहाँ से एक रिलेशन बस आप याद रखना, ये जो थीटा है बच्चों, ये थीटा बढ़ेगा तो यहाँ से ओवरऑल वैल्यू इसका रिजल्टेंट का कम हो जाएगा। तो आप बस ये याद रखो, mu is inversely proportional to bond angle, mu is inversely proportional to bond angle. Dipole moment जो है बॉन्ड एंगल के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अभी आगे अपने ये काम आने वाला है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जैसे अपन ने B C L two के लिए देखा, वैसे हम एक काम करते हैं एन एच थ्री के लिए भी देख लेते हैं। एन एच थ्री मॉलिक्यूल के लिए पता लगाना है पोलर है या नॉन पोलर है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले hybridisation निकालो। नाइट्रोजन का hybridisation क्या आ जाएगा, S P three. S P three with one lone pair, geometry क्या आ जाएगी, पिरामिडल। इलेक्ट्रॉन ज्योमेट्री क्या आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल, और ज्योमेट्री या शेप वो पिरामिडल, ठीक है। बस इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। तो यहां पर हमने पिरामिडल एन एच थ्री बना दिया, ये रहा पिरामिडल एन एच थ्री। अब इस बॉन्ड के लिए किस तरफ बनेगा भाई, less electronegative to more electronegative. तो ये लो इधर बना दिया, ये ऐसे, ये इसके लिए इधर बना दिया, ऐसे इसके लिए इधर बना दिया। और लोन पेयर के लिए किधर बनता है, always away from the central atom, always away from the central atom, ठीक है। तो चलिए बच्चों बताइए यहाँ पे कि म्यू क्या रहेगा, पोलर रहेगा या नॉन पोलर रहेगा, मतलब म्यू रिजल्टेंट जो आएगा वो जीरो आएगा या नॉन जीरो आएगा। तो इसमें देखो बच्चों ऐसे पता लगाते हैं, ये तीनों वेक्टर इसी डायरेक्शन में हैं तो इनका रिजल्टेंट भी इसी डायरेक्शन में जाएगा। जब सभी वेक्टर्स एक डायरेक्शन में जाते हैं तो उनका रिजल्टेंट भी उसी डायरेक्शन में जाता है। तो ये तीनों वेक्टर ऐसे ऊपर की तरफ है तो इनका रिजल्टेंट भी ऐसे ऊपर जाएगा, और ये लोन पेयर वाला लोन पेयर मोमेंट भी हमेशा ऊपर की तरफ ही रहेगा। तो बॉन्ड पेयर वाला भी ऊपर, लोन पेयर वाला भी ऊपर, दोनों एक ही डायरेक्शन में ऐसे तो ऐड हो जाएंगे जब एक डायरेक्शन में होंगे तो तो ऐड होके कुछ ना कुछ तो मिलेगा बच्चों, कुछ ना कुछ मिलेगा, मतलब म्यू जीरो तो नहीं मिलेगा। That means N H three कैसा होगा, पोलर होगा। एन एच थ्री कैसा होगा, पोलर होगा। ऐसे बच्चों एन एफ थ्री को अगर हम कंपेयर करें तो एन एफ थ्री को कंपेयर कर लो, एन एफ थ्री भी S P three hybridisation with one lone pair और pyramidal shape, electron geometry tetrahedral. यहां पर बताओ कि ये पोलर होगा या नॉन पोलर होगा। देखो लोन पेयर के लिए तो ऊपर दूसरा पेन लेंगे बच्चों, दूसरे पेन से बनाएंगे अपन। देखो लोन पेयर के लिए dipole moment ऐसे ऊपर, इस बॉन्ड के लिए किधर बनेगा, नाइट्रोजन की तरफ या फ्लोरीन की तरफ, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उसकी तरफ बनेगा। तो यहाँ पर फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो फ्लोरीन की तरफ dipole moment का डायरेक्शन है। ऐसे इसका डायरेक्शन भी इधर नीचे है, इसका डायरेक्शन इधर ऐसे है। तो यहां पर इन तीनों का रिजल्टेंट और ये इनका रिजल्टेंट निकालोगे तो कैसे आएगा, देखो ये तीनों ऐसे नीचे की तरफ जा रहे हैं तो इनका रिजल्टेंट भी तो ऐसे नीचे ही आएगा बच्चों। इनका रिजल्टेंट अगर ऐसे नीचे आएगा तो यहाँ पर इन तीनों बॉन्ड पेयर्स का रिजल्टेंट ऐसे नीचे आया और उस लोन पेयर का ऊपर है dipole moment, lone pair moment ऊपर है। बच्चों एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखना कि जो लोन पेयर मोमेंट होता है ये ऑलवेज ऑलवेज ग्रेटर देन होता है बॉन्ड पेयर के dipole moment से, यानी कि बॉन्ड पेयर मोमेंट से। इसका मैग्नीट्यूड हमेशा बहुत ज्यादा होता है बॉन्ड पेयर मोमेंट से। तो देखो ये एक बॉन्ड पेयर मोमेंट है और ये एक लोन पेयर मोमेंट है। ये वेक्टर ऊपर है, इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा रहेगा, ये वेक्टर नीचे है, इसका मैग्नीट्यूड कम है। तो सब्ट्रैक्ट तो होंगे, बट क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है तो कंप्लीटली कैंसिल आउट नहीं करेगा, सिर्फ सब्ट्रैक्ट होगा। यानी कि जो म्यू अपने को मिलेगा यहाँ पे वो जीरो तो नहीं मिलेगा। अगर दोनों इक्वल वेक्टर होते तो जीरो हो जाता, जीरो तो नहीं हुआ, यानी कि मॉलिक्यूल तो ये भी कैसा होगा, ये भी पोलर होगा। अब क्वेश्चन यहां पर ये बनता है बच्चों कि एन एफ थ्री भी पोलर है, एन एच थ्री भी पोलर है, इनमें से ज्यादा पोलर कौन होगा, इनमें से ज्यादा पोलर कौन है, चलिए बताइए। इनमें से ज्यादा पोलर होगा बच्चों N H three. N H three ज़्यादा पोलर क्यों है? एन एच थ्री ज़्यादा पोलर इसलिए है बच्चों क्योंकि इसमें रिजल्टेंट dipole moment का मैग्नीट्यूड हमें ज़्यादा मिलेगा। इसमें रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड हमें ज़्यादा क्यों मिलेगा? क्योंकि देखो ये तीनों ऐसे ऊपर की तरफ है तो इनका रिजल्टेंट भी ऐसे ऊपर आएगा और ये रिजल्टेंट इसमें ऐड हो जाएगा, जबकि इसमें रिजल्टेंट नीचे आया था तो सब्ट्रैक्ट हो गया था। यहाँ सब्ट्रैक्ट होके मिला है, यहाँ ऐड होके मिला है, ऐड होके मिला है तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड ज़्यादा मिलेगा। This one will be more polar and N H N F three will be less polar.
ठीक है, अब यहां से क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है बच्चों कि एन एफ थ्री में एन एफ बॉन्ड ज्यादा पोलर है और एन एच थ्री में एन एच बॉन्ड उतना पोलर नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों नाइट्रोजन और फ्लोरीन इस बॉन्ड की electronegativity डिफरेंस निकालो तो ये आ रहा है बच्चों वन, और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बॉन्ड का electronegativity डिफरेंस निकालोगे तो ये आ रहा है पॉइंट नाइन। तो क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा कि in N F three N F bond is more polar, in N F three N F bond is more polar, still it is less polar than the N H three, regardless the less polar N H bond, है ना। समझ में नहीं आया? आसान भाषा में समझाता हूं। एन एफ थ्री में एन एफ बॉन्ड ज्यादा पोलर है एन एच बॉन्ड के कंपैरिजन में, फिर भी N F three less polar है और ये ज्यादा पोलर है, मतलब बॉन्ड इसका लेस पोलर है बट ओवरऑल मॉलिक्यूल की पोलैरिटी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि पोलैरिटी आती है dipole moment से, और dipole moment ने हमें बताया कि इसका dipole moment क्यों ज्यादा होगा। ठीक है, तो ऐसे पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स के बच्चों dipole moment कैलकुलेट करने के काम आता है dipole moment. ठीक है, चलिए बाकी के और मॉलिक्यूल्स लेते हैं फटाफट से। देखो बच्चों, आपको बोला गया है कि बी एफ थ्री के लिए निकालो, सी एच फोर या सी सी एल फोर या सी एफ फोर के लिए निकाल दो, पी सी एल फाइव के लिए निकाल दो, एस एफ सिक्स के लिए और I F seven के लिए निकाल दो कि ये पोलर है या नॉन पोलर है ये बताना है। तो बच्चों अब हर बार अपने को स्ट्रक्चर बना के और वो सब करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार अपन ने वो सीख लिया प्रोसेस, अब उसके बाद अपन एक छोटा मेथड याद रखेंगे उसके लिए, है ना, वो सारा इतना सब नहीं करना पड़ेगा, लेकिन पहले एक बार अपन प्रैक्टिस कर लेंगे। तो इनमें से कोई भी एक एग्जाम्पल बच्चों अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके चूज कर लो, उसके बाद अपन सारे एग्जाम्पल जो है वो अपनी short trick से करेंगे। कौन सा करें? चलो ये वाला कर लेते हैं, पी सी एल फाइव वाला कर लेते हैं। P C L five molecule में S P three D hybridisation होता है। पहला स्टेप क्या था? hybridisation निकालो, S P three D hybridisation आ गया। दूसरा स्टेप क्या था? करेक्ट ज्योमेट्री बनाओ, तो हम करेक्ट ज्योमेट्री बना रहे हैं। ये पहले दो स्टेप हमने फॉलो कर लिए, ये पी सी एल फाइव हमने बना दिया। ठीक है, ये इक्वेटोरियल प्लेन हो गया, ठीक है, ये वाले एक्सियल सी एल हो गए ऊपर नीचे वाले। अब देखो तीसरा स्टेप क्या था, सभी dipole moment ड्रॉ करो। तो इसके लिए ऊपर कर दिया और इसके लिए नीचे कर दिया, इसके लिए इधर किया, इसके लिए इधर किया और इसके लिए इधर किया। अब निकालो इसका रिजल्टेंट निकाल लो, सभी dipole moment ड्रॉ कर लिए, रिजल्टेंट कैसा आएगा? रिजल्टेंट निकालने के लिए बच्चों कुछ आसान सी बातें हैं, वो याद रखो कि दो इक्वल वेक्टर बच्चों अगर एक सौ अस्सी डिग्री पर आ जाए, तीन इक्वल वेक्टर एक सौ बीस डिग्री पर आ जाए, चार इक्वल वेक्टर बच्चों नब्बे डिग्री या एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट पर आ जाएं, पांच इक्वल वेक्टर अगर बहत्तर डिग्री पर आ जाएं, तो इनका रिजल्टेंट हमेशा जीरो होता है। इनका रिजल्टेंट हमेशा जीरो होता है। ये चीज याद रखोगे तो क्वेश्चन फास्ट करने में हेल्प मिलेगी। देखो कैसे, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीनों तो एक सौ बीस डिग्री पर हैं, तीन इक्वल वेक्टर एक सौ बीस डिग्री पर है, इनका रिजल्टेंट क्या होता है? जीरो। तो ये, ये और ये, इनका रिजल्टेंट जीरो। दो इक्वल वेक्टर एक सौ अस्सी डिग्री पर है, इनका रिजल्टेंट क्या होता है? जीरो। ओवरऑल मॉलिक्यूल का dipole moment zero. Simple. I F seven का बना के देखें, देख लो I F seven का देख लो। Hybridisation S P three D three है और मॉलिक्यूल जो है ट्राइगोनल पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री रखता है, तो ये पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री हम बना देते हैं। ये पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री है बच्चों। बॉन्ड एंगल ये सारे के सारे बहत्तर डिग्री हैं इक्वेटोरियल प्लेन वाले, और बाकी ये दोनों इन सभी से नब्बे डिग्री पर लगे हुए हैं और आपस में दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर हैं। तो चलिए अब इन सभी के लिए ड्रॉ कर लेते हैं इनके dipole moment. इसके लिए ऊपर, इसके लिए नीचे, इसके लिए इधर, इसके लिए इधर, इसके लिए इधर और इसके लिए इधर और इसके लिए इधर। ठीक है, अब आप लोग निकाल ही लोगे, आसान है अब तो। कैसे देखो, ये ऊपर वाला और ये नीचे वाला दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर हैं, दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर हैं, तो इक्वल वेक्टर एक सौ अस्सी डिग्री पर आए तो ये दोनों का रिजल्टेंट कैंसिल, मतलब जीरो। ऊपर वाला नीचे वाला, इन दोनों का रिजल्टेंट जीरो। एक दो तीन चार पाँच, ये पांच जो इक्वेटोरियल प्लेन वाले वेक्टर्स बनाए हैं ये आपस में कितने डिग्री एंगल पर हैं? बहत्तर डिग्री पर हैं। पांच इक्वल वेक्टर अगर बहत्तर डिग्री पर आ जाए तो इनका रिजल्टेंट जीरो, तो इनका भी रिजल्टेंट जीरो, इनका भी रिजल्टेंट जीरो, यानी कि ओवरऑल रिजल्टेंट मॉलिक्यूल का जीरो, यानी कि मॉलिक्यूल कैसा हो गया? नॉन पोलर, ये भी हो गया नॉन पोलर।
ठीक है, अब ये हमने सीधे सीधे तरीके से कर लिया बच्चों। अब मेरे पास ऐसी ट्रिक है जिससे आप देखते ही बता देते हैं कि ये सारे के सारे नॉन पोलर हैं। आप बस मॉलिक्यूल को देखते हैं और बोल देते कि अरे ये तो नॉन पोलर है, अरे ये तो पोलर है, ऐसे आप बता सकते हो। कैसे? तो देखो, आओ ट्रिक पर चलते हैं अब सीधे। अब ऐसे स्ट्रक्चर बना के हमने प्रैक्टिस कर ली है, इसके बाद अब आप ट्रिक के लिए एलिजिबल हो गए हो। अब आप जब भी क्वेश्चन करोगे इसी ट्रिक से करोगे। याद रखो बच्चों, जब ऑल, या एक काम करो पहले तो वो वाली लिख लो। जब भी बच्चों आपको एक लोन पेयर मिल जाए मॉलिक्यूल में, जब एक लोन पेयर प्रेजेंट हो मॉलिक्यूल में, कोई सा भी मॉलिक्यूल, कैसा भी मॉलिक्यूल हो, उसमें अगर एक लोन पेयर है, then उसको आंख बंद करके पोलर लगा दो बच्चों, कभी गलत नहीं होगा। अगर एक लोन पेयर है तो कोई सा भी मॉलिक्यूल हो पोलर लगा दो, कभी गलत नहीं होगा, कैसा भी मॉलिक्यूल हो, सिर्फ एक लोन पेयर है तो तो वो ऑलवेज पोलर ही होना है। ठीक है, ये तो गोल्डन रूल है, गोल्डन रूल ये हर किसी केस में अवेलेबल है। ठीक है, हर किसी केस में ये सॉरी एप्लीकेबल है। एप्लीकेबल मतलब कैसा भी मॉलिक्यूल हो, अगर एक लोन पेयर आ जाए ना तो सीधे उसको आप पोलर लगा के आगे बढ़ जाओ, आंख बंद करके। आंख बंद करके मतलब ऐसा मत करना सच में आंख बंद करके तुम लगा दो, वरना पोलर की जगह पता नहीं कहाँ टिक कर दोगे तुम लोग। नेक्स्ट, अब बच्चों इस प्रकार के मॉलिक्यूल जब मिल जाए आपको जिनमें या तो बिल्कुल भी लोन पेयर नहीं है या फिर एक से ज्यादा लोन पेयर है, तब क्या करेंगे? तो सबसे पहले तो ये चेक करो, when all terminal atoms are same. जब आपको ऐसे मॉलिक्यूल दे रखे जिनमें टर्मिनल एटम्स बच्चों सेम है, तब क्या करेंगे आप? तब आप सबसे पहले तो ये ट्रिक लगाओ, if number of lone pair equals to zero, अगर उसमें जीरो लोन पेयर है, जीरो लोन पेयर है, सारे टर्मिनल एटम सेम है, तो वो मॉलिक्यूल नॉन पोलर ही होगा, वो मॉलिक्यूल नॉन पोलर ही होगा ऑलवेज, ऑलवेज सीधे नॉन पोलर ट्रिक कर दो उसको। नेक्स्ट, एक लोन पेयर है तो पोलर होना ही है। अगर नंबर ऑफ लोन पेयर दो हैं तो इस केस में बच्चों hybridisation अगर S P three D two या S P three D three है, अगर hybridisation S P three D two या डी थ्री है तब तो वो नॉन पोलर हो जाएगा, अदरवाइज पोलर हो जाएगा। अगर आपको बोला गया है कि नंबर ऑफ लोन पेयर दो हैं तो फिर आप क्या करोगे, आप hybridisation चेक करोगे, और hybridisation चेक करने के बाद अगर hybridisation S P three D two या डी थ्री आता है तो नॉन पोलर लगाना, अदरवाइज उसको पोलर लगा देना। अगर नंबर ऑफ लोन पेयर तीन है तो चेक करो, अगर hybridisation S P three D है बच्चों तब तो नॉन पोलर लगा दो, अगर S P three D hybridisation है तब तो नॉन पोलर लगा दो, अदरवाइज उसके अलावा कैसे भी स्पीशी हो, कुछ भी hybridisation हो, पोलर निकल के आएगा। अब सर ट्रिक तो बता दी, एग्जाम्पल भी करवा दो दो चार तो मजा आ जाए। तो चलिए एग्जाम्पल कर लेते हैं, इसको हटाते हैं। पहले तो इनको ही देख लो बच्चों, B F three, B F three को इससे सॉल्व करो। अब बी एफ थ्री में सबसे पहले देखो सारे टर्मिनल एटम सेम है, टर्मिनल एटम सेम है, क्या लोन पेयर जीरो है? हाँ, बोरोन के पास तीन इलेक्ट्रॉन थे, तीनों शेयर हो गए, जीरो लोन पेयर, तीनों टर्मिनल सेम, सीधे नॉन पोलर लगाओ बच्चों, सीधे नॉन पोलर, ठीक है। या चाहो तो इस तरीके से भी कर लो, इस तरीके से कर लो, इसके लिए इधर आ गया, इसके लिए इधर आ गया, इसके लिए इधर आ गया। तीन इक्वल वेक्टर वन ट्वेंटी पर मिले हैं, तीन इक्वल वेक्टर वन ट्वेंटी पर मिलते हैं तो रिजल्टेंट जीरो आता है, ठीक है। ये देख लो C H four, C C L four, C F four, C H four, C A, ये कैसा भी मॉलिक्यूल हो बच्चों, कार्बन ने चार बॉन्ड बनाए हैं, चारों टर्मिनल एटम सेम है, zero lone pair, all terminal atom are same, molecule will be non polar. C F four non polar रहेगा बच्चों, सी एच फोर भी नॉन पोलर रहेगा, सी सी एल फोर भी नॉन पोलर रहेगा, सी बी are four भी नॉन पोलर रहेगा, सी आई फोर भी नॉन पोलर रहेगा। लेकिन अगर ऐसा आ जाता बच्चों C H two F two ऐसे दे दिया जाता तो अब हम कुछ नहीं कह सकते। अब हमें इसी तरीके से पहले सबके dipole moment ड्रॉ करने पड़ेंगे, फिर सबका रिजल्टेंट निकालना पड़ेगा, उसके बाद हम कंक्लूजन देंगे कि पोलर होगा या नॉन पोलर। तो देखो इसमें इस बॉन्ड के लिए इस तरफ रहेगा, इस बॉन्ड के लिए इस तरफ रहेगा। अच्छा, ऑर्गेनिक वाले बच्चों जो हैं वो बड़े बड़े ही निर्दयी प्रकार के होते हैं, जो सी एच बॉन्ड है ना उसको वो सीधे ही नॉन पोलर बोल देते हैं, बोल देते हैं कि इस बॉन्ड में तो पोलैरिटी नहीं है और इसका dipole moment कंसिडर ही नहीं करते हैं। मतलब क्या कोई इज्जत नहीं है क्या हाइड्रोजन की? ऐसा नहीं है, हाइड्रोजन आपको पता नहीं है बहुत खतरनाक एलिमेंट होता है, एक बार अगर धमाका करने लगे तो रुकता नहीं है। हाइड्रोजन एक बहुत खतरनाक एलिमेंट है और अगर हाइड्रोजन नहीं होता तो ये यूनिवर्स नहीं होता, इसलिए हाइड्रोजन को इग्नोर नहीं करना चाहिए बच्चों। सी एच बॉन्ड ऑर्गेनिक में कई लोग नॉन पोलर बोलते हैं, तो ये बच्चों को ध्यान रह जाता है, याद रह जाता है दिमाग में कि जो सी एच बॉन्ड होता है वो नॉन पोलर होता है, जबकि ऐसा नहीं होता है, सी एच बॉन्ड पोलर ही होता है। चलिए बच्चों, तो यहाँ पर इन दोनों बॉन्ड का इस तरफ है डायरेक्शन, और ये सी एफ बॉन्ड का डायरेक्शन किधर होगा, फ्लोरीन की तरफ। तो देखो इन दोनों का डायरेक्शन इस तरफ है तो इनका रिजल्टेंट ऐसा आएगा इनके बीच में, इन दोनों का डायरेक्शन इधर इधर है तो इनका रिजल्टेंट ऐसा आएगा इधर बीच में। तो ओवरऑल रिजल्टेंट दोनों एक ही डायरेक्शन में है, तो ओवरऑल रिजल्टेंट जो मिलेगा वो ऐड होके मिलेगा, मतलब म्यू नॉन जीरो मिलेगा, that means molecule polar रहेगा। ठीक है, तो जरूरी नहीं है जीरो लोन पेयर हो तो ऑलवेज पोलर हो जाए या नॉन पोलर हो जाए। अगर जीरो लोन पेयर है, सारे टर्मिनल एटम सेम है, तब आप सीधे नॉन पोलर लगा दो बिना कुछ देखे, और अगर सारे टर्मिनल एटम सेम नहीं है तब आप ऐसे बना के चेक करेंगे। ठीक है, वैसे ऐसे केसेस आपको बहुत कम मिलेंगे, ज़्यादातर केसेस आपको ऐसे ही मिलते हैं बच्चों एग्जाम में, इसलिए मैंने ये ट्रिक डेवलप कर दी है। ठीक है, अब बच्चों किसी भी मॉलिक्यूल को आप सीधे देखकर बता सकते हो कि कौन पोलर होगा कौन नॉन पोलर होगा। चलिए आगे चलते हैं और बाकी की एप्लीकेशंस लेते हैं बच्चों। Dipole moment से हम बच्चों परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर भी निकाल सकते हैं। इसकी नेक्स्ट एप्लीकेशन है परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर, और ये अपने काम की उतनी एप्लीकेशन नहीं है। इसका एक छोटा सा फॉर्मूला होता है, mu observed upon mu calculated into hundred. बस ये फॉर्मूला याद रख लेना परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर का। इसमें म्यू ऑब्जर्व्ड जो होता है बच्चों, ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यू होती है जो अपने को क्वेश्चन में दी हुई होती है, और कैलकुलेटेड हम कैसे निकाल सकते हैं, क्यू इंटू डी से। तो ये क्वेश्चन में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, क्यू इंटू डी से कैलकुलेट कर देना, इस फॉर्मूला में रख देना, ये आपको क्वेश्चन में वैल्यू मिलेगी, फॉर्मूला पुट कर देना, आप परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर निकाल लोगे। ठीक है, ऐसा हमने electronegativity में भी किया था, एक डायटोमिक मॉलिक्यूल में परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर निकालने की कोशिश की थी, याद है, Hannay and Smith formula, sixteen into del E N minus three point five into del E N का स्क्वायर प्लस। नेक्स्ट एप्लीकेशन की हम बात करते हैं बच्चों। नेक्स्ट एप्लीकेशन है इसकी, ये इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, सिस ट्रांस में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं हम, सिस ट्रांस पोजीशंस या सिस ट्रांस आइसोमर्स में, आइसोमर्स ही लिख लेते हैं, सिस ट्रांस आइसोमर्स में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं हम, किसकी हेल्प से, dipole moment की हेल्प से। कैसे, देखो यहां पर आपको एक सिस और एक ट्रांस वाला स्ट्रक्चर गिवन है, एक सिस और एक ट्रांस वाला स्ट्रक्चर गिवन है। तो आपको डिस्टिंग्विश करना है, कैसे करोगे dipole moment की हेल्प से? तो सभी के dipole moment ड्रॉ कर लो, ठीक है साहब कर लेते हैं। इधर देखो, इस बॉन्ड के लिए इस तरफ, इस बॉन्ड के लिए इस तरफ, इसके लिए इस तरफ, इसके लिए इस तरफ, इसके लिए बनाएंगे तो ये इस तरफ, ये इस तरफ, ये ऐसे और ये ऐसे। अब देखो बच्चों, इन दोनों के रिजल्टेंट निकालो जरा। म्यू रिजल्टेंट जो आएगा वो देखो, यहाँ पर ये इस तरफ है Cl वाला dipole moment और ये इस तरफ है, तो ये दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर है। ये अगर ऐसे जा रहा है तो ये ऐसे जा रहा है, दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर है तो ये दोनों अपने आप को कैंसिल आउट कर देंगे। ऐसे ये इधर आ रहा है, ये इधर जा रहा है, तो ये भी दोनों अपने आप को कैंसिल आउट कर देंगे। ट्रांस वाला जो फॉर्म है ये नॉन पोलर फॉर्म हो गया, ट्रांस वाला जो फॉर्म है ये नॉन पोलर हो गया। और सिस वाले को देख लें, सिस वाला क्या कर रहा है। सिस में देखो बच्चों, ये ऐसे ऊपर की तरफ, ये भी ऐसे ऊपर की तरफ, दोनों Cl वाले dipole moment है, तो इनका रिजल्टेंट भी ऐसे ऊपर ही आएगा। ऐसे ये दोनों हैं C H bond वाले, इनका रिजल्टेंट भी ऐसे ऊपर ही आएगा। दोनों का रिजल्टेंट एक डायरेक्शन में है तो ऐड होके कुछ ना कुछ तो मिलेगा, मतलब जीरो नहीं मिलेगा, जीरो नहीं मिलेगा, इसका मतलब मॉलिक्यूल पोलर रहेगा। तो यहाँ पर सिस वाला पोलर है, ट्रांस वाला नॉन पोलर है, ठीक है। dipole moment इसका ज्यादा रहेगा सिस वाले का। क्या ऐसा हमेशा होगा कि सिस वाला पोलर और ट्रांस वाला हमेशा नॉन पोलर रहेगा, क्योंकि ट्रांस पे तो एक सौ अस्सी डिग्री पर लग जाते हैं सब्स्टिट्यूएंट? नहीं बच्चों, ऐसा नहीं होता है। हमेशा सिस वाला पोलर और ट्रांस वाला नॉन पोलर नहीं होता है। इसका एक एग्जाम्पल देखो। अभी अगर मैं Cl को हटा के सी एच थ्री ग्रुप लगा देता, अब मैंने इधर सी एच थ्री ग्रुप लगा दिया, तो बच्चों मुझे ज़रा बताओ, dipole moment इसके लिए जब मैं ड्रॉ करूंगा तो इसके लिए तो ऐसे कर दूंगा और इसके लिए ऐसे कर दूंगा, Cl के लिए इधर ऐसे, और सी एच थ्री क्योंकि ये प्लस आई इफेक्ट शो करता है बच्चों, इसलिए इसके लिए भी डायरेक्शन ऐसे ऊपर बनेगा। तो देखो ट्रांस वाला था, बट ये Cl वाला और सी एच थ्री वाला दोनों एक ही डायरेक्शन में है, ये दोनों भले कैंसिल आउट हो जाए पर ये तो एक ही डायरेक्शन में है, तो ये नॉन जीरो मिलेगा, that means ये तो पोलर रहेगा, ट्रांस वाला मॉलिक्यूल पोलर रहेगा। सिस वाला देख लेते हैं, चलो सिस वाला देख लो।
सिस वाले में क्या है बच्चों? सिस वाले में देखो ये Cl है, इसके लिए इधर है, इसके लिए इधर है, इसके लिए इधर है, इसके लिए इधर है, तो ये दोनों तो ऐड हो गए बच्चों। ये ऐसे नीचे है और ये भी ऐसे ऊपर है, तो इसमें से ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये क्योंकि ऊपर है ये नीचे है, तो ओवरऑल जो रिजल्टेंट मिलेगा वो इस तरफ अपने को कहीं मिलेगा, जीरो तो नहीं मिलेगा, जीरो नहीं मिलेगा, तो ये भी मॉलिक्यूल पोलर रहेगा। तो बच्चों दोनों ही पोलर है, तो इनमें से ज्यादा पोलर कौन होगा? ज्यादा पोलर होगा बच्चों ट्रांस वाला। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यहां पर Cl और सी एच थ्री वाले दोनों dipole moment ऐड हो रहे हैं, दोनों एक ही डायरेक्शन में हैं, तो यहाँ पर ट्रांस वाला ज़्यादा पोलर होगा, सिस वाला लेस पोलर होगा, लेकिन हैं दोनों पोलर। जबकि यहाँ पे ट्रांस क्या निकला था? नॉन पोलर, और सिस निकला था पोलर, नॉन पोलर नहीं पोलर, क्या है ये? हाँ ये पोलर निकला था, ये नॉन पोलर निकला था, ठीक है। तो ऐसे सिस ट्रांस में आप डिस्टिंग्विश कर सकते हो, ठीक। अब देखो नेक्स्ट एप्लीकेशन, ऑर्थो मेटा और पैरा, इनमें भी डिस्टिंग्विश किया जा सकता है बच्चों। ऑर्थो मेटा पैरा में कैसे? ऐसे डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि पहले तो अपन ऑर्थो मेटा पैरा बना लेते हैं। ये ऑर्थो पोजीशन है, ये मेटा पोजीशन है और ये पैरा पोजीशन है। ऑर्थो मेटा और ये पैरा। अब बच्चों देखो, सबसे पहले तो बेंजीन के लिए देखो आप लोग, बेंजीन ऐसा होता है सी सिक्स एच सिक्स यानी कि छह कार्बन, और इनसे ऐसे ये छह हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, ये बेंजीन है। अब ये क्योंकि सारे कार्बन S P two hybridised हैं तो सबकी electronegativity सेम है, सबकी electronegativity सेम है, तो ये तो सारे बॉन्ड ही नॉन पोलर हैं। सारे कार्बन वाले बॉन्ड नॉन पोलर हैं, यानी कि ये वाले गोले वाले सारे बॉन्ड नॉन पोलर हैं। क्या ये बॉन्ड नॉन पोलर है? नहीं, ये बॉन्ड नॉन पोलर नहीं, ये बॉन्ड पोलर है, इसकी electronegativity हाइड्रोजन की कम होती है कार्बन से। तो इस तरफ बनेगा डायरेक्शन एक, एक इस तरफ बनेगा, एक इस तरफ बनेगा, एक इस तरफ बनेगा, ये वाला इस तरफ बनेगा और ये वाला इस तरफ बनेगा। तो बच्चों देखो ये दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर अपोजिट है, ये दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर अपोजिट है, ये दोनों एक सौ अस्सी डिग्री पर अपोजिट है। तो यहाँ पर ये आपस में कैंसिल, ये आपस में कैंसिल और ये आपस में कैंसिल, यानी कि benzene C six H six ये तो कैसा हो जाएगा?
नॉन पोलर हो जाएगा। बेंजीन कैसा हो जाएगा? Non polar. तो बेंजीन नॉन पोलर हो जाएगा, तो क्या बाकी के ये ऑर्थोडाइक्लोरोबेंजीन, मेटाडाइक्लोरोबेंजीन, पैराडाइक्लोरोबेंजीन भी नॉन पोलर हो जाएंगे? नहीं। अभी यहां पर हाइड्रोजन को हटा के मैंने Cl लगा दिया अगर, तो अब बेंजीन, ये क्लोरोबेंजीन वो नॉन पोलर नहीं है। अब उस बॉन्ड का dipole moment हमें कंसीडर करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं ऑर्थोमेटा और पैरा, इसको तो हटाते हैं। अब देखो बच्चों यहाँ पे इनके लिए ऐसे बन जाएंगे, इनके लिए ऐसे बन जाएंगे और इसके लिए ऐसे बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों ये वाला देखो पैरा वाला, पैरा वाले में तो दोनों अपोजिट है, दोनों अपोजिट हैं, एक सौ अस्सी डिग्री पर है, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये नॉन पोलर हो जाएगा, ठीक है। यहां देखो ये दोनों एक सौ बीस डिग्री पर हैं ऐसे, और ये दोनों ऑलमोस्ट साठ डिग्री पर हैं, ये दोनों ऑलमोस्ट साठ डिग्री पर हैं और ये दोनों ऑलमोस्ट एक सौ बीस डिग्री पर हैं। तो बच्चों यहां पर ये और ये दोनों कैंसिल आउट तो नहीं होंगे, यहां पर मिलेगा तो दोनों जगह नॉन जीरो। अब दोनों जगह नॉन जीरो मिलेगा तो रहेंगे तो दोनों पोलर। तो बच्चों ये बताओ कि ज्यादा पोलर कौन रहेगा? तो अब यहां पे काम आएगा अपना वो वाला रिलेशन, बॉन्ड एंगल और dipole moment वाला। क्या था वो relation? Dipole moment is inversely proportional to bond angle. तो यहां पर बॉन्ड एंगल जहां ज्यादा होगा वहां पर dipole moment कम होगा। तो इधर बॉन्ड एंगल एक सौ बीस डिग्री है, इसलिए यहां पर बॉन्ड एंगल ज्यादा है, यहां पर कम है, तो इसमें dipole moment ज्यादा रहेगा। और ये तो है ही नॉन पोलर, तो इनमें ऑर्डर ये आ जाएगा। Ortho dichlorobenzene will be more polar, metadichloro will be less polar and paradichlorobenzene will be non polar. ठीक है, अब एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए बच्चों, इसको आप होमवर्क में जरूर ट्राई करना। क्वेश्चन है, आपको पोलैरिटी का ऑर्डर बनाना है। ऑर्थोक्लोरोटोलुइन, मेटाक्लोरोटोलुइन, Para chlorotoluene. इन तीनों में बच्चों ऑर्डर बनाना है। ये आपका गृह कार्य है, ये होमवर्क है, इसको ज़रूर ट्राई करें। और उसके बाद कुछ क्वेश्चन ले लो, कुछ भी क्वेश्चन उठा लो, पोलर नॉन पोलर वाले। ज़्यादातर मॉलिक्यूल्स में आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे कि which of the following is polar non polar, या ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है which of the following molecule will have permanent dipole moment. इसका मतलब वो ये पूछना चाह रहा है कि इसका रिजल्टेंट dipole moment जीरो नहीं है, यानी कि कौन पोलर है। और ऐसे भी पूछ सकता है which of the following molecule does not have any permanent dipole moment, मतलब किसका dipole moment जीरो है, ये पूछना चाह रहा है वो। तो ये था बच्चों अपना dipole moment. I hope आप सभी को समझ में आया होगा। ये ट्रिक्स जो मैंने बताई है इनका यूज़ करके क्वेश्चन सॉल्व ज़रूर करना, क्योंकि ये बहुत हेल्पफुल ट्रिक्स हैं। बाकी तो इसी तरह पढ़ते रहिए chemistry, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much. Vande Mataram.